सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग को चालू करते हैं तो आपके फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग चालू नहीं होता होगा। आपके फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग को चालू करने के लिए आपको किसी अन्य एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती होगी, लेकिन हम इस वीडियो के अंदर ऐसा सेटिंग बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप बिना किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हुए अपने फ़ोन में किसी के भी कॉल को रिकॉर्ड कर पाएंगे। सो गाइस, अगर आप इस वीडियो को हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक प्रोफाइल या फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी फॉलो जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम जो है अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक प्रोफाइल पर ऐसा ही टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो हमेशा लेकर आते रहते हैं। सो गाइस, चलिए फिर अभी हम आपको बताते हैं कि आप कैसे किसी का भी कॉल रिकॉर्डिंग को रिकॉर्ड करेंगे बिना किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हुए। उसके लिए हमको जो है अपने कॉल को ओपन कर लेना है। कॉल को ओपन करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस होगा। यहाँ पर आपको जो है थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको जो तीन ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस आप सभी लोग देखेंगे यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। सो गाइस, कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस होगा। आप सभी लोग देखेंगे यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड अननोन नंबर। अगर हम इस पर ऑन कर देते हैं इसको तो यहाँ से एक इंटरफेस आता है, यहाँ पर आपको पढ़ लेना है। हमने इसको पढ़ लिया है तो यहाँ से इसको जो है ऑलवेज रिकॉर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब इसको करने के बाद क्या होगा कि अगर हमारे फ़ोन पर किसी अननोन नंबर से फ़ोन आएगा, यानी कि जो नंबर हम सेव नहीं किए रहेंगे, अगर उस नंबर से फ़ोन आएगा तो हमारा फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली उसका कॉल रिकॉर्ड कर लेगा। और अगर हम चाहें किसी और का भी कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहें जिसका नंबर हमने सेव किया है अपने फ़ोन में, तो उसके लिए हम यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड दिस नंबर के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आप सभी लोग देखेंगे यहाँ पर जो है ऑलवेज रिकॉर्ड सिलेक्टेड नंबर, इसको ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद यहाँ से ऑलवेज रिकॉर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद गाइस यहाँ से जो है चूज ए अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से जो है हम जिसका भी कॉल को रिकॉर्ड करना चाहें उसका नंबर सिलेक्ट कर लेंगे। नंबर को सिलेक्ट करने के बाद गाइस अभी हम बैक आ जाएंगे। कुछ इस प्रकार से गाइस हम जो है अपने फ़ोन में बिना किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हुए कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।